प्रयाग राज के उमेशपाल हत्याकान में शामिल शूटर्स को लेकर एक बड़ा खुलासा हुआ है अतीक एहमद के बेटे असद ने पुलीस को चक्मा देने के लिए हत्याकान से पहले ही हैरान कर देने वाली तयारी कर रखी थी और इसके लिए असद ने एक दरजन से ज्यादा मोबाइल फोन खरी दे थे सुत्रों के मताबक हत्याकान से पहले असद ने 16 मोबाइल फोन और 16 सिम कार्ड खरी दे थे ये सभी फर्जी नाम और पते पर खरी दे गए थे हत्याकान के बाद हर शूटर को तीन-तीन सिम और मोबाइल फोन दिये गए STF प्रियागराज के कट्रा इलाके से मोबाइल सिम काट देने वाले एक व्यक्ति को हिरासत में लेकर पूछताच कर रही है पुलीस का दावा है कि जल्द ही सभी शूटर्स पकड़े जाएंगे लेकिन सवाल उड़ता है कि शूटर्स की लोकेशन पुलीस को अब तक क्यों नहीं मिल पाई है क्या उन्हें जमीन खा गए या आस्मान निगल गया पुलीस के हाथ इतने दिन बाद भी खाली क्यों है दरसल पुलीस शूटर्स तक इसलिए नहीं पहुँच पा रही है क्योंकि हत्या में शामिल हर शूटर्स ने अपने पुराने मोबाईल फोन और सिम कार्ड से बात करनी छोड़ दी है यानि उनकी प्लानिंग पहले से ही फूल प्रूफ थी उन्हें पता था कि इतने बड़े हत्याकान को अंजाम देने के बाद पुलीस उन्हें पकड़ने के लिए एडी चोटी का पूरा जोर लगा देगी इसलिए उन लोगों ने पहले से ही नए मोबाईल फोन और सिम का इंतजाम कर रखा था अब पुलीस सिम कार्ड देने वाले शक्त से नए सिम कार्ड के नंबर के जरिये उनकी लोकेशन ट्रेस करने की कोशिश कर रही है सूत्रों की माने तो पुलीस आरोपी शूटर्स की तलाश में यूपी के कई शहरों गुजरात और नेपाल तक छापे मारी कर रही है सूत्र पताते हैं कि यूपी पुलीस गुजरात के होटेल्स में भी आरोपियों की तलाश कर रही है और इस भी चतिक एहमत की बीवी शायस्ता परवीन को लेकर भी एक खुलासा हुआ है सूत्रों की माने तो उमेश पाल की हत्या करने वाले शूटर्स को पैसे शायस्ता परवीन नहीं दिये थे और ये पैसे लाखो रुपयों में थे ये भी पता चला है कि शायस्ता परवीन ने पैसे उमेश पाल की हत्या करने से पहले ही शूटर्स को दे दिये थे हत्याकार में शामिल शूटर्स को पैसा देने की पुष्टी होने के बाद ही पुलीस ने शाइस्ता परवीन पर 25,000 रुपे के इनाम का एलान किया था यही नहीं अतीक के करीबी सुधानशुत रिपाठी उर्फ बल्ली पंडित ने क्राइम ब्रांच के सामने कई राज उगले हैं सूत्रों की माने तो पुलीस ने बल्ली पंडित के मोबाइल फून की कॉल डीटेल रिकॉर्ड को खंगाला है जिसमें अतीक के करीबियों से बाचीत की जानकारी मिली है ये भी पता चला है कि शूट आउट से पांच दिन पहले शाइस्ता परवीन बल्ली पंडित के घर भी गई थी दरसल उमेश पाल की हत्या से पांच दिन पहले का एक CCTV सामने आया था इसमें अतीक की पत्नी शाइस्ता और आरोपी शूटर साबिर एक साथ जाते दिखे थे रवीवार की रात क्राइम ब्रांच ने बल्ली पंडित को प्रयागराज के कर्बला इलाके में मौजूद उसके घर से हिरासत में लिया था सूतरों के मताबिक बल्ली पंडित ने पुलीस को बताया है कि लखनों के एक बड़े बिल्डर ने उमेश पाल की हत्या कराने के लिए अतीक के बेटे को डेड़ करोड रुपे दिये थे प्रयागराज शूटाउट को हुए 18 दिन बीच चुके हैं सरकार की बेचैनी बढ़ती जा रही है आलम ये है कि यूपी सरकार ने शासना देश जारी कर फरार शूटर्स पर इनाम की रकम को डबल कर दिया है असद अतीक एहमद का बेटा जो सीसी टीवी में गोली चलाते हुए दिखाए दिया था इस पर इनाम धाई लाक रुपे से बढ़ा कर अब पांच लाक रुपे कर दिया गया है शूटर अर्मान पर भी इनाम अब पांच लाक रुपे कर दिया गया है मुहमल गुलाम पर भी इनाम की राशी बढ़ा कर 5 लाक रुपे कर दी गई है यही दुकान में कस्टमर बन कर खड़ा था और बाद में पिस्टॉल से गोलियां दागने लगा बम पाज नाम से मशूर गुड़ू मुसलिम पर भी इनाम की राशी अब 5 लाक रुपे कर दी गई है इसी ने थेले से बम निकाल कर कार पर फैके थे और शूटर साबिर पर भी इनाम अब 5 लाक रुपे है यह पीछे से राइफल लेकर बैक अप के लिए आया था उमेश पाल हत्याकान में शामिल सिर्फ शूटर्स पर ही नहीं बलकि शिकंजा यूपी सरकार अतीक एहमद के करीबियों पर भी कसने लगी है इसकी शुरुवात प्रयाग राद से हुई थी अब लखनौ में भी अतीक एहमद और उसके करीबियों की अवैद संपत्ती पर जल्द ही बुल्डोजर चलेगा अतीक के गैंग ने जो भी प्रॉपर्टी खड़ी की है उन पर कारवाई की तयारी हो चुकी है लखनौ विकास प्रादिकरण ने अतीक से जुड़ी संपत्तियों की लिस्ट तयार की है और अगले दो-तीन दिनों में इसका खुलासा हो सकता है कि अतीक के किन-किन करीबियों की अवैद संपत्तियों पर प्रशासन का बुल्डोजर चला है पिछले कुछ महीनों में लगातार यूपी के अलग-अलग शेहरों में अतीक के साथियों, फाइनांसर्स और उसका गैंग चलाने बालों की प्रॉपर्टी पर बुल्डोजर चल रहा है उस लिस्ट में शूटर गुलाम का भी घर है, ये घर प्रयाग राज प्रशासन के रेडार पर है अपको ये बंद दुकाने, इसे पुलिस ने बंद करा दिया है, ये पूरा धर गुलाम का है और अब इस पर भी कारवाई होनी है उधर बरेली की जेल में बंद अतीक एहमत के चोटे भाई अश्रफ को अपनी जान की फिक्र सता रही है अश्रफ ने कोट से गुहार लगाते हुए फिजिकल पेशी से छूट की अपील की है क्यूंकि उसे आशंका है कि कोट में पेशी के लिए बरेली से प्रयागराज ले जाने के दौरान कोई अन्हों नी हो सकती है इसलिए अश्रफ ने CJM कोट से मांग की है कि विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये उसे कोट में पेश किया जाए वो जाच में पूरा सहयोग करेगा CJM कोट ने अश्रफ की याचिका पर धूमन गंज पुलीस से 15 मार्च तक जवाब मांगा है गुजरात के सावर्मती जेल में बंद अतीक एहमद भी कोट से विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये कोट में पेशी की मांग कर चुका है दोनों भाई ये मांग क्यूं कर रहे हैं योगी सरकार में मंत्री आनिल राजभर के बयान से समझ में आ जाएगा UPSTF की टीम अतीक एहमद से पूचताच करने के लिए एहमदबाद पहुँच चुकी है वही राजुपाल की पतनी पूजा पाल को CBI कोट ने स्थाई सुरक्षा देने का आदेश दिया है जिस बरेली की जिला जेल में अतीक का भाई अश्रफ बंध है उसी जेल के अधिकारियों पर बड़ी कारवाई की गई है डियाईजी जेल आरिन पांडे ने जेल के साथ करमचारियों को सस्पेंड कर दिया है जिसमें एक जेलर, एक डिपटी जेलर और पांच जेल वर्डन शामिल है आरोप है कि अश्रफ को जेल के अंदर वी आईपी ट्रीटमेंट दिया जाता था उसके बैरक में मोबाईल फोन के जरिए वीडियो कॉन्फरेंसिंग भी करवाई जाती थी इस मामले में बंदी, रक्षक, शिव, हरी, अवस्ती और मनोच गौड पहले ही गिरफतार हो चुके है यही नहीं जेल सुप्रिटेंडेंट राजीव शुकला को नोटिस जारी कर जवाब भी मांग लिया गया है ऐसे आरोपों के बाद की सावरमती और बरेली जेल में उमेशपाल हत्याकान की साज़िश रची गई थी और अतीक अपने एक गुर्गे के मोबाइल के जरिये भाई अश्रफ से संपर्क में था समाजबादी पाटी ने सरकार को घेरा और आरोप लगाया कि जेल में अपराधी मौज करते हैं अब यूपी के जेल मंतरी गुजरात के जेल मंतरी को चिट्थी लिखेंगे ताकि अतीक एहमद की गतिविध्यों पर लगाम लगाई जा सके उधर बीजेपी के एक विधायक ने ये कहकर संसनी फैलादी की उमेशपाल हत्याकान में दो आरोप्यू का इंकाउंटर हो चुका है और अतीक एहमद जैसे अपराधी भी मारे जाएंगे वही सोमबार को यूपी के महोबा में सड़क परियोजनाओं के लोकारपन के दौरान केंद्रे मंत्री नितिन गड़करी ने योगी के आक्शन की जम कर तारीव की लेकिन समाजबाती पार्टी ने योगी सरकार के एंकाउंटर और बुल्डोजर पॉलिसी का विरोध किया सरकार की मन्शा क्राइम को खतम करना नहीं है सरकार की मन्शा ये है कि कहां अपने नफ़े और फायदे और नुखसान के लिए किसको कहां इस्तमाल करना है